नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel Prince Education Point पर। साथियों, आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट लेकर आया हूं। जो भी कैंडिडेट ऐसे थे जो मतलब SSC Selection Post Phase 12 का यानी कि रिजल्ट का वेट कर रहे थे, तो फाइनली उसका वेट जो खत्म हो चुका है। और फाइनली आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, मैं उस टाइम ऑफिशियल वेबसाइट पर तो SSC Selection Post Phase 12 का आप सभी का रिजल्ट आ चुका है। सभी का यानी कि टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन सभी का यानी आपका रिजल्ट जारी हो चुका है, जो कि आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो। तो पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ कि इसके लिए कट ऑफ क्या क्या गई है, किस तरीके से आप लोग अपनी कट ऑफ को देख पाओगे टेंथ लेवल के लिए, ट्वेल्थ लेवल की, और जो भी आपका रिजल्ट है या फिर ग्रेजुएशन लेवल के लिए जितने भी आपके लेवल हैं। और साथ ही आपको मैं ये भी बताने वाला हूँ कि आप लोग अपनी जो लिस्ट है वो अपना कैसे चेक करेंगे, अपना नाम रोल नंबर कैसे चेक करेंगे, आप सेलेक्ट हैं या नहीं, ये चीज़ें आप लोग किस तरीके से चेक करोगे, आगे का नेक्स्ट प्रोसेस क्या होगा, सारी इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी के साथ में शेयर करूँगा, जिससे कि आपको कंप्लीट डिटेल समझ में आ पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप इसी तरह की अपडेट पाना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मैं जब भी कोई आगे वीडियो लेके आऊँ तो उसका आपको तुरंत का तुरंत अपडेट मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। तो जैसा कि दोस्तों आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, सबसे पहले हम बात करने वाले मैट्रिकुलेशन लेवल यानी टेंथ लेवल के बारे में बात करेंगे, ठीक है। इसी तरीके से फिर ट्वेल्थ के, फिर ग्रेजुएशन लेवल के बारे में हम बात करते रहेंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले हम टेंथ लेवल के रिजल्ट के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं। आप सभी को आपके एग्जामिनेशन की डेट अच्छे से पता होगी, बीस जून से आप सभी का एग्जाम हुआ था और आप सभी का जो एग्जाम है छब्बीस जून दो हज़ार चौबीस तक आप सभी का कंप्लीटली तरीके से करा लिया गया था, ठीक है, जो कि आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। अब बात करते हैं, देखिएगा इसके बारे में यहाँ पे डिटेल में जानते हैं क्या क्या चीज़ें यहाँ पे आप सभी के लिए दे रखी हैं, उन सभी चीज़ों के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं, ठीक है ना। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं जो कैंडिडेट पास किए गए हैं वो यानी कि देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे जो पाँच यानी कि अगर जो एक से मान लो पाँच वैकेंसी है वहाँ पे, तो एक से तीस यानी कि एक वैकेंसी के लिए तीस गुना कैंडिडेट पास किए गए हैं, ठीक है। कितने कैंडिडेट? तीस गुना, यानी कि एक वैकेंसी के लिए तीन तीस कैंडिडेट को यहाँ पे लड़ना होगा अगर पाँच तक वैकेंसी है तो, ठीक है। और अगर मान लो पाँच से ज़्यादा वैकेंसी है, मतलब फाइव प्लस अगर वैकेंसी है, तो अगर मान लो किसी में आ, कितनी भी वैकेंसी मतलब फाइव प्लस है टोटल अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो उसके लिए पंद्रह गुना कैंडिडेट को पास किया गया, यानी एक वैकेंसी पे पंद्रह कैंडिडेट उसमें अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट तरीके से कराएंगे, ठीक है। अब आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, आगे मैं बताना चाहूँगा, देखिए यहाँ पे आप नंबर ऑफ कैंडिडेट यहाँ पे आप लोग देख सकते हो किस कैटेगरी से कितने कितने कैंडिडेट को पास किया गया है वो आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं। देखिए ई डब्ल्यू एस के कितने हैं, एस सी कितने हैं, एस टी कितने हैं, ओ बी सी कितने, यू आर कितने, एक्स सर्विसमैन वगैरह सारी डिटेल आपको दे रखी है। अगर मैं टेंथ लेवल की बात करूँ तो टोटल जो है पंद्रह हज़ार आठ सौ पचानवे कैंडिडेट हैं जो उन्होंने टोटल जो है पास की गए हैं सभी कैटेगरी को मिला के टेंथ लेवल के लिए, ठीक है। बाकी कैटेगरी वाइज आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट हैं कितने नहीं है, ठीक है ना, वो सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। बाकी अगर मैं बताना चाहूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोगों को जो भी इन्फॉर्मेशन है वो आप लोगों को दे रखी है और जो को अपलोड करनी है यानी कि आपको यहाँ पे देख सकते हैं my S S C dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पे ही वहाँ पे आपको क्या करना है कि अगर जो भी कैंडिडेट पास हो चुके हैं तो उनके अपना दो सितंबर से जो पोर्टल है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ओपन हो जाएगा। कितनी तारीख से? दो सितंबर दो हज़ार चौबीस से सुबह के दस ग्यारह बजे से आपका ये पोर्टल ओपन हो जाएगा। और ये जो आपकी जो अपनी डिटेल अपलोड अपलोड करनी है जिसमें आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कि annexure one are required to upload self attested copy all all supported document, यानी जितनी भी डॉक्यूमेंट है जैसे कि respect of एजुकेशन क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस या एज कैटेगरी वगैरह जितनी रिलैक्सेशन, मतलब जो भी डॉक्यूमेंट की आपकी रिक्वायरमेंट है सारे डॉक्यूमेंट को आपको क्या करना है कि मतलब सेल्फ अटेस्टेड करके वहाँ पे अपलोड करना है, जो कि अपलोड करने का जो टाइमिंग है दो सितंबर से लेके दो हज़ार दो सितंबर दो हज़ार चौबीस सुबह के ग्यारह बजे से लेके और आप लोग अपलोड करोगे यानी कि चौबीस चौबीस सितंबर दो हज़ार चौबीस को रात के यानी कि साढ़े सॉरी ग्यारह बजे तक आप अपना अपलोड कर सकते हो, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आप लोगों को अब ध्यान में रखनी नहीं है, अगर जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट हो चुके हैं ये केवल उनके लिए है, बाकी अदर किसी के लिए नहीं है, ठीक है। ये चीज़ों का आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, ठीक है ना। बाकी आप लोगों को किसी भी तरह की दिक्कत आती है तो यहाँ पे आपको एक हेल्पलाइन नंबर मिल जाता है, आप इस हेल्पलाइन नंबर पर बात कर सकते हैं अगर आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम है तो, ठीक है ना। बाकी आप इनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इन लोगों ने अच्छे से बता रखा है कि यहाँ पे नोट करके लिखा हुआ है, if a candidate does not upload upload the document for any post category his her, यानी कि candidate will not be considered in further, यानी कि अगर आप इसमें अपलोड नहीं करते हैं तो कहने का मतलब है कि आप अगले प्रोसेस के लिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए नहीं बुलाया जाएगा, कि उनके लिए तरीके से इन्होंने ये बोल रखा है, ठीक है ना। बाकी आगे हम जानते हैं, देखिए ये कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जिनका रोल नंबर कुछ तरीके से यहाँ पर रोका गया है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं किसी दिक्कत के कारण से। अब बात करते हैं कि देखिए आपकी कट ऑफ कैसे देखेंगे आप लोग, ठीक है, ये आप लोग समझ में आगे आपके। अब बात करते हैं कि देखिए आपकी कट ऑफ जो है आप लोग किस तरीके से चेक करेंगे, यहाँ पे आप लोग अच्छे से चेक कर सकते हैं, ठीक है ना। अगर मैं बात करता हूँ टेंथ लेवल के बारे में तो सबसे पहले आप टेंथ लेवल की भी कट ऑफ देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे आपको पोस्ट वाइज खुद देखना पड़ेगा, क्योंकि अगर मैं एक अगर मैं बताना चाहूँ इस वीडियो में तो कम से कम अगर मैं चार घंटे की भी वीडियो बनाऊंगा तब भी नहीं बता पाऊंगा, ठीक है ना। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक पोस्ट कोड आपको देखने को मिल जाएगा जिसमें आपको अपना पोस्ट कोड पता होगा जो आपने फॉर्म भरा था, और आपके एडमिट का भी पोस्ट कोड यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आपको ये पता है कि मैंने किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया, ठीक है। तो सबसे पहले आपको चेक कैसे करना है कि पोस्ट कोड आपको देखना है, ठीक है। सबसे पहले पोस्ट कोड देखना है, उसके बाद देखिए आप लोगों को अच्छे से पता है कि आपकी कैटेगरी क्या है, तो आपको जो भी कैटेगरी है, मान लो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है, ठीक है, ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है, तो इसमें देखिएगा टोटल जो है तीस कैंडिडेट को यहाँ पे पास किया गया ई डब्ल्यू एस से, ठीक है। और इस पोस्ट के लिए यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं C R ten two two four, ये आपकी जो पोस्ट है इसके लिए आपको तीस कैंडिडेट को पास किया गया ई डब्ल्यू एस के को, और जो कट ऑफ गया है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ इकसठ नंबर आपकी कट ऑफ गई है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लोग देख सकते हो, पार्ट ए में उसके फिफ्टी नंबर हैं और आप पार्ट बी में आप लोग देख सकते हैं twenty four twenty point five zero number है, उसकी डेट ऑफ बर्थ वगैरह ये है। तो इस चीज़ों को आप लोगों को ध्यान में रख लेना है, ठीक है। ये मत सोचिएगा कि ये केवल एक कैंडिडेट है, भाई एक कैंडिडेट नहीं है, टोटल ये तीस कैंडिडेट हैं, ठीक है। ये भी चीज़ को ध्यान में रखना है। आगे बात करते हैं, देखिए मान लो आप एस टी कैटेगरी से हैं तो आपकी जो कट ऑफ है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ उनचास पॉइंट जीरो सेवन आप सभी की कट ऑफ गई है, ठीक है। इसी तरीके से ओ एच कैटेगरी वाले, मतलब अगर मैं बात करूँ you are category के तो एक सौ छियासठ पॉइंट दो चार आपकी कट ऑफ गई है, जिसमें नब्बे कैंडिडेट को पास किए गए। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो यानी कि जितनी वैकेंसी थी, मान लो एक वैकेंसी है तो यहाँ पे तीस कैंडिडेट को पास किया गया और मान लो तीन वैकेंसी है तो यहाँ पे नब्बे कैंडिडेट को पास किया गया है। तो उसी हिसाब से यहाँ पे अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पे कैंडिडेट को बुलाया गया है, जो कि आप लोग अच्छे से यहाँ पे चेक कर सकते हो। यहाँ पे आपको पोस्ट कोड मिल जाएगा, यहाँ पे आपको कैटेगरी नाम मिल जाएगा, जितने कैंडिडेट को पास किया गया और कट ऑफ क्या गई है वो इस लाइन में आप लोग अच्छे से चेक कर सकते हो, ठीक है।
तो यहाँ पे जितनी भी है टेंथ लेवल के लिए जितनी भी पोस्ट थी उन सभी का यहाँ पे आप लोग कट ऑफ देख सकते हैं, ठीक है ना। आप लोग यहाँ पे देख देख लीजिएगा, इस कैटेगरी का कट ऑफ है थोड़ा सा डाउन यहाँ पे आप, आप, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। ई डब्ल्यू एस में आपका N W one one nine four nine two four आपकी जो ई डब्ल्यू एस का जो कट ऑफ है वो आपका सेवेंटी टू गया है। बाकी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, मुझे कहीं भी देखने को नहीं मिल रहा है कि बाकी इसकी कट ऑफ जो है कम गई है, ठीक है। देखिए एच एच यू एच, ये जो एच एच बी एच वाले होते हैं वो थोड़े स्पेशल होते हैं, तो उनके लिए यहाँ पे कट ऑफ थोड़ा सा कम जाता है। बाकी सभी कैटेगरी का यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कट ऑफ अच्छा खासा गया है, जो कि आप लोग यहाँ पे चेक कर पा रहे हो, ठीक है ना। बाकी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं भाई, ये चीज़ें आपको खुद से चेक करनी पड़ेंगी और कुछ भी नहीं है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे इन लोगों ने बता रखा है आफ्टर लॉगिन यहाँ पे आपको किस तरीके से अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है, किस वाले टैब में जाना है, कहाँ पे जाना है, ये प्रोसीजर इन लोगों ने अच्छे से यहाँ पे आप लोगों को बता रखा है। तो इस प्रोसीजर को जो भी इन्होंने बताया इसको आप फॉलो जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो आपकी ये समझ में आ गई, ये प्रोसीजर आप लोग देख लीजिएगा, ये सारी चीज़ें मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है ना। ये आपको टेंथ लेवल का समझ में आ गया भाई। साथ ही दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, टेक्स्ट बुक आप सभी के लिए एक AKHRI MAUKA SALE लेकर आया है, जिसकी आज जो है लास्ट डेट है इकतीस अगस्त 2024, जिसमें आप मिनिमम प्राइस यानी सबसे लोएस्ट प्राइस में आप लोग इसमें ईयरली इसका प्रो पास ले सकते हो। अगर मैं बात करूँ इसमें देखिए ईयरली प्रो पास जो आपका देख सकते हैं आप लोग चार सौ उनतालीस रुपये में आपको प्रो पास मिलने वाला है, जिसमें अगर आप पी एन सी कोड अगर आप यूज करते हो, कौन सा पी एन सी ई, ठीक है, अगर आप पी एन सी ई कोड अगर आप यूज करते हैं तो क्या होगा कि इंस्टेंट आपको ट्वेल्व परसेंट का डिस्काउंट आप सभी के लिए तुरंत का तुरंत मिल जाएगा, ठीक है ना। तो आप लोगों को जो परचेस कर लेना, जिसमें क्या है कि आप अपना अनलिमिटेड मॉक टेस्ट दे सकते हो। आप ऑल ओवर इंडिया में किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको मॉक टेस्ट लगाना, प्रीवियस ईयर पेपर लगाना बहुत ही जरूरी होता है। इसमें आपका ये टेक्स्ट बुक पूरा एनालिसिस करके देता है कि आप कहाँ पे किस सब्जेक्ट में कितना लाई कर रहे हैं, कितना कट ऑफ कर रहे हैं, कितना स्कोर कर पा रहे हैं, कितना आपका नंबर है, सब कुछ आपको पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करके देता है। साथ ही आपको उसका सोल्यूशन भी देखना तो वो सोल्यूशन वगैरह भी सारा उन पर प्रोवाइड कराते हैं। तो आप सभी को अनलिमिटेड मॉक टेस्ट यहाँ पे मिलने वाले हैं। अगर आप इसमें देखिएगा इकतीस अगस्त आज अगर ये परचेज करते हैं तो आप लोगों को जो है कि आप लोगों को थ्री यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं चार सौ उनतालीस में मिलेगा। अगर मान लो आज अगर परचेस नहीं कर पाओगे, ठीक है, तो फिर आपको ये, ये जो है आपको कितने में मिलेगा आप लोग देख सकते हैं छः सौ निन्यानवे का प्राइस आपका एक सितंबर से हो जाएगा। तो आप इसमें अभी ऑफर चल रहा है, आप इसको परचेस कर लीजिएगा, जिसका ईयरली पास आपको चार सौ उनतालीस रुपये का मिलेगा। लिंक आपको मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया हूँ, वहाँ से जाके आप परचेस कर लीजिएगा और पी एन सी कोड जरूर यूज कर लीजिएगा, जिससे कि आपको ट्वेल्व परसेंट का डिस्काउंट मिल पाए। भाई आप पूछोगे कि भाई मैं अपना रिजल्ट कैसे देखूं, मुझे कट ऑफ तो मैं देख लूँगा इस तरीके से, ठीक है। अब मैं रिजल्ट कैसे देखूं, तो देखिए आपको ये कट ऑफ वाला आपको ये पीडीएफ डाउनलोड करना है टेंथ लेवल का। बाकायदा मैंने यहाँ पे पूरी तरह से लिख रखा है कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं SSC Selection Post Phase 12 Result and Cutt Off 2024 और मैट्रिकुलेशन लेवल, यानी कि जो टेंथ लेवल वाले हैं वो आप कट ऑफ का देखना चाहते हैं तो इस पीडीएफ को डाउनलोड करेंगे। और अगर आप सिलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट देखना चाहते हैं, यानी जो भी कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं वो आप लोग देखना चाहते हैं तो इस पीडीएफ को आप डाउनलोड करोगे। तो ये पीडीएफ जैसे आप डाउनलोड करोगे इस तरीके से यहाँ पे ओपन करोगे, उसके बाद आपको करना कुछ नहीं है, क्या करना है कि आपको जो भी रोल नंबर है, ठीक है, वो रोल नंबर आपको सर्च वाले आइकॉन में जाना और सर्च वाले आइकॉन में जाने के बाद आपको अपना रोल नंबर जो है सर्च कर लेना है, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे आपको रोल नंबर जो भी होगा आपको अपना रोल नंबर आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है और जैसे ही आप अपना रोल नंबर जो है सर्च कर लेते हैं, ठीक है ना, तो ये आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपका जो भी रोल नंबर होगा यानी कि जो भी कैंडिडेट सेलेक्टेड होगा तो वो उसमें डिटेल आएगी और जो कैंडिडेट यहाँ पे सेलेक्ट नहीं होगा तो उसकी यहाँ पे डिटेल नहीं आएगी, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो किस पोस्ट के लिए वो कैंडिडेट को पास किया गया है। देखिए कि आपका फादर्स नाम क्या है और रोल नंबर क्या है, ठीक है, फादर्स नेम क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, कैटेगरी कोड क्या है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दे रखी हैं। तो ये चीज़ें आप लोगों को अच्छे से चेक कर लेनी है। अगर आपका सिलेक्टेड है तो इसमें तो, तो आपका नाम डिटेल वगैरह दिखाएगा और अगर आप में सेलेक्ट नहीं होंगे तो इसमें आपकी कोई भी डिटेल नहीं दिखाएगा। केवल यहाँ पे अभी सिलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट जारी की गई है, केवल इसमें आपको अपना रोल नंबर देखने को मिलेगा और बाकी जो भी आपकी पर्सनल डिटेल है वो आपको डिटेल देखने को मिलेगी, ठीक है। बाकी पर्सनल जो डिटेल है वो डिटेल आप सभी को देखने को मिलेगी, बाकी सारी इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में यहाँ पे आपको नहीं मिलने वाली। आप ये सोचो कि भाई इसमें मुझे अपना नंबर देखने है तो नंबर देखने के लिए आपको 10 से 15 दिन वेट करना पड़ेगा, जो कि आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे आपके डैशबोर्ड में आपको नंबर शो कर दिए जाएंगे, किस कैटेगरी से आपने कितना कितना स्कोर किया है वो चीज़ें आपकी समझ में आ जाएंगी वहाँ पे, ठीक है ना। तो अभी रिजल्ट अभी जारी होने में मतलब स्कोर कार्ड जारी होने में आप सभी को 15 दिन लग जाएंगे। बाकी आपका रिजल्ट जो है कट ऑफ वगैरह यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, जो भी कैंडिडेट सेलेक्टेड थे उनके लिए, ठीक है। ये चीज़ आपकी के लिए समझ में आ गई। इसी तरीके से आपको अपना ट्वेल्थ लेवल का भी देखना है। देखिए ट्वेल्थ वाले इस तरीके से यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं, ठीक है। मैं आपको सभी का यहाँ पे आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखिए ट्वेल्थ वाले जो भी कैंडिडेट हैं वो ट्वेल्थ वाले यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने लिखा भी हुआ है, ठीक है। यहाँ पे अच्छे से पढ़ेंगे, यहाँ पे आप higher secondary ten plus two level, तो इसी तरीके से उनको भी सेम पीडीएफ डाउनलोड करना है और आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, उनको भी मैं बता देता हूँ कितने कैंडिडेट को यहाँ पे पास किया गया है, ठीक है ना। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कितने कितने कैंडिडेट को पास किए गए, ये सारी चीज़ें तो मैं पहले से ही आपको बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो पास की गए हैं टोटल अगर मैं बात करूँ ट्वेल्थ लेवल के लिए तो सोलह हज़ार एक सौ बासठ कैंडिडेट को यहाँ पे पास किए गए, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कैटेगरी वाइज। उनको भी सेम प्रोसीजर फॉलो करना है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा, बाकी और कुछ भी नहीं है। बाकी आप लोग कट ऑफ खुद भी देख सकते हो कि कितना कितना कट ऑफ गया है, वो आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा, ठीक है भाई। अगर मैं बात करता हूँ देखिए आपका सी आर अगर मैं बात करूँ ten ten five two four आपकी जो कट ऑफ उसके लिए ओ बी सी कैटेगरी के देखिए तीस कैंडिडेट को यहाँ पे पास किया गया है, जिसकी जो कट ऑफ है वो एक सौ अड़तीस पॉइंट थ्री एट आपकी कट ऑफ गई है, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। इसी तरीके से आपको यहाँ पे पोस्ट कोड देखने को मिल जाते हैं, कैटेगरी, और आपका देखिएगा यहाँ पे कितने कैंडिडेट को पास किया गया, कट ऑफ वगैरह यहाँ पे सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पे अच्छे से चेक कर सकते हो। तो ये चीज़ें आपको खुद ही चेक करनी पड़ेंगी भाई, मैं अगर बताने लग गया ना तो चार घंटे में भी वीडियो कंप्लीट नहीं होगा। ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से देखनी होगी खुद से, ठीक है ना भाई। आपकी समझ में आ गई अच्छी तरह से। अब बैक कर, बैक चलते हैं थोड़ा सा बैक करके मैं अभी आपको दिखाता हूँ। देखिए इसी तरीके से आपको जो भी यानी कि ट्वेल्थ जो सिलेक्टेड कैंडिडेट की लिस्ट है यहाँ पर लिस्ट डाउनलोड करोगे, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के देख सकते हो। सेम इसी तरीके से अगर मैं बात करना चाहूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ग्रेजुएशन एंड ग्रेजुएशन एबव का लेवल का देख सकते हैं आप लोग। अगर मैं बात करना चाहूँ इसमें टोटल जो कैंडिडेट को पास किया गया ग्रेजुएशन एंड ग्रेजुएशन एबव मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखिए उनतीस हज़ार पाँच सौ।
इकसठ कैंडिडेट को यहाँ पे पास किया गया, बिकॉज यहाँ पे यहाँ पे वैकेंसी अच्छी खासी थी, ठीक है ना, क्योंकि एक ग्यारह सौ से ज़्यादा आसपास यहाँ पे वैकेंसी थी, जो कि आप लोगों को अच्छे से पता होगा। बाकी कैटेगरी वाइज आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हो, ठीक है ना। और हम जानते हैं देखिए इसके लिए आपको कट ऑफ आप लोग यहाँ पे खुद भी देख सकते हो कितना कितना कट ऑफ गया है भाई। ऐसा है इसमें कैटेगरी वाइज आपका कट ऑफ गया है तो कहीं कहीं ज़्यादा भी गया है, कहीं कहीं कम भी गया है। आप ये मत सोचिएगा कि बहुत कम कट ऑफ जाएगा, ऐसा भी नहीं होता, क्योंकि देखिए इसमें क्या होता है कि अब काफ़ी कैंडिडेट अवेयर हो चुके हैं इसे, ठीक है ना। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, नहीं तो अगर मैं बात करूँ तो कहीं कहीं कट ऑफ आपकी थोड़ी सी कम भी गई है, ठीक है। अब दोस्तों आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, देखिए आपकी कैटेगरी वाइज आपको यहाँ पे अच्छे से दिख रहा होगा, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ ई डब्ल्यू एस का, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, देखिए कट ऑफ देखिए कहीं कहीं ऐसा भी है कि कट ऑफ कम भी गया, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ तो देखिए 82 नंबर गया है, क्योंकि देखिए हर जगह हर कैंडिडेट को अप्लाई नहीं करते हैं। बाकी अगर आप यू आर का भी देखते हैं तो यहाँ पे देखिए बहुत अंतर आपको देखने को मिल जाएगा। इसी पोस्ट के लिए अगर मैं बात करना चाहूँ तो देखिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे अगर मैं बात करूँ ई डब्ल्यू एस का अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे देखिए एट्टी गया, और आप लोग यू आर में देखिए कितना अंतर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दस नौ सौ चौबीस में देख से एक सौ पैंतालीस लगभग अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं अठारह प्लस अब आप लोग यहाँ पे चेक कर सकते हैं, देखिए इतनी कट ऑफ आप लोग यहाँ पे अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है ना। इसमें कैटेगरी वाइज आपको खुद भी चेक करना पड़ेगा, क्योंकि आपको पोस्ट कोड आपको खुद पता होगा कि आपका कौन सा पोस्ट कोड है, वो सारी चीज़ें आपको खुद ही चेक करनी पड़ेंगी, ठीक है। यहाँ पे आपको पोस्ट कोड देखने को मिल जाएगा, कैटेगरी देखने को मिल जाएगी, यहाँ पे आपको कितने नंबर ऑफ कैंडिडेट को पास किया गया है, कट ऑफ क्या गया है, वो सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पे अच्छे से चेक कर सकते हैं। अब मैं बात करता हूँ कि आपको रिजल्ट कैसे चेक करना है, वो सारी चीज़ें मैंने आपको अभी बता दी है कि यहाँ पे आपको सभी के पीडीएफ आपको मैंने नीचे प्रोवाइड करा दिए हैं, इन सभी को डाउनलोड करना है। आपको डाउनलोड कहाँ से करना है, आपको Telegram Channel है हमारा PRINCE EDUCATION POINT के नाम से, इस आपको Telegram Channel को जरूर ज्वाइन करना है, जो कि लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, नहीं तो आप सर्च करके टेलीग्राम पे भी जा सकते हैं, वहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है ना। तो आप अब इन सभी जो भी अपना लेवल है, मान लो टेंथ लेवल है, ग्रेजुएशन लेवल है, ट्वेल्थ लेवल है, जितना भी आपका लेवल है उसी के अकॉर्डिंग आपको वो पीडीएफ डाउनलोड करना है। उसके बाद अपना कट ऑफ देखना है, और अगर आप नहीं तो डायरेक्टली आप क्या करेंगे कि यहाँ पे जो भी अपना जो लिस्ट आपकी जारी की गई है उन सभी लिस्ट को आपको ओपन करना और आपका इसमें रोल नंबर है तो इसका मतलब आप सेलेक्टेड हैं, और इसका इसमें आपका रोल नंबर और डिटेल नहीं है तो इसका मतलब आप फेल हो चुके हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से चेक करनी पड़ेगी। उसके बाद अगर आप इसमें सेलेक्टेड हैं तो आप लोगों को जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो आपको कंप्लीट करना पड़ेगा, ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से देखनी पड़ेंगी, ठीक है। और उसके बाद अगर आप सेलेक्टेड हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं है, फिर तो आप फेल हो चुके हैं, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको क्लियर तरीके से बता दी हैं। आई होप आपको क्लियर तरीके से सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। आपके सबको समझ में आ गया तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर अपने यार दोस्तों में कर सकते हैं। और इसी तरह की दोस्तों आप अपडेट पाना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मैं जब भी कोई नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँ तो आपको तुरंत उसका उसका अपडेट मिल जाए। चलिए दोस्तों बाकी मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड वंदे मातरम।